हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं लोबिया मसाला करी, जिसे इंग्लिश में ब्लैक आई बीन्स भी कहते हैं, लेकिन एक नए तरीके से। फटाफट और इंस्टेंट बनने वाली ये एकदम मज़ेदार सब्ज़ी है। तो चलिए साथ में ही बनाते हैं।
वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे निवेदन है कि अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आपकी अपनी चैनल कुक with mahii को सब्सक्राइब कीजिए।
सबसे पहले हमने ये ब्लैक आइस को हमें तीन से चार घंटे तक पानी में सोक करके रखा। इसे ओवरनाइट सोक करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको मॉर्निंग में बनाना हो तो ही आप इसे ओवरनाइट सोक करके सक-, रख सकते हैं। फिर एक बड़े से आलू के हमने ऐसे दो पीस काट के उसमें रख दिए थे। फिर दो टमाटर के ऐसे चार पीस करके और उसमें डाल दिए थे। अब ये सब प्रोसेस डायरेक्ट कुकर में भी कर सकते हैं। वीडियो के हिसाब से मैंने आपको इसमें बताया था। दो ग्रीन चिली, नमक थोड़ा सा ही डालिएगा, बाद में सब्जी में भी जाएगा, और थोड़ी सी हल्दी। बस इसे अच्छे से कुक करना है ताकि मसालों का टेस्ट अच्छे से उसमें आ जाए। हमारी सब्ज़ी अच्छे से कुक हो चुकी है। सबसे पहले हमें टमाटर के छिलके हैं उसे सारे निकाल देना है, तो अच्छे से टमाटर उसमें मैश हो जाएंगे। और आलू को भी अच्छे से मिला के एकदम बारीक कर दीजिए ताकि हमारी ग्रेवी एकदम अच्छे से घट हो जाए और सब्ज़ी एकदम एक दूसरे से अच्छी सी बाइंडिंग वाली बन जाएगी। तो देखिए हमारे लोबिया कितने अच्छे से कुक हो चुके हैं। सिर्फ तीन से चार विसल में ये एकदम बढ़िया तरीके से कुक हो जाते हैं। अब एक पैन में ले लीजिए ऑयल, उसमें डालने हैं वही गरम मसाले। डाले हैं हमने जीरा, तेज़पत्ता, दालचीनी और थोड़ी सी हींग ज़रूर डालिएगा, इससे अच्छे से डाइजेस्ट भी हो जाता है। अब हमने ऑनियन, गार्लिक और जिंजर तीनों को साथ में ही चॉप कर लिया था ताकि ये इजी रहता है। बहुत इंस्टेंट और इजी तरीके से बता रही हूँ। जब तक आपकी सब्ज़ी बॉयल होगी आप ये ग्रेवी भी रेडी कर सकते हैं साइड में। बस ऐसे फटाफट हमारा प्याज को हमें हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। अब उसमें जब तक डाल देंगे घर के ही मसाले। हाफ स्पून हल्दी डाली थी, दो चम्मच रेड मिर्ची, दो चम्मच धनिया पाउडर और नमक थोड़ा सा ही डालिएगा क्योंकि ऑलरेडी हम बॉयल करने में डाल चुके हैं। बस इसे अब हल्के से अच्छे से मिला लीजिए। अब उसमें हमें एक बड़ा सा चम्मच दही का डालना है। इसमें हमारी सब्ज़ी में एक टेस्ट बहुत ही बढ़िया सा आएगा। एक बड़ा सा चम्मच डाल दीजिए तो मसाला एकदम और बढ़िया कलर भी खिल के आया है और ऑयल भी हमारा अच्छे से रिलीज़ हो जाता है। जब भी आप दही डालिएगा गैस स्लो रखिएगा ताकि दही फटे नहीं और हमारी ग्रेवी एकदम अच्छे से भून के और ऑयल फ्री हो चुकी है। अब इसमें बॉयल हमारी सब्ज़ी को डाल दीजिए। अब तो फटाफट हमारी सब्ज़ी रेडी होनी है, सिर्फ इसमें अच्छा सा उबाल आ जाए। ये सब्ज़ी ठीक जल्दी ही हो जाती है, इसलिए आप चाहे तो थोड़ा और पानी भी डाल दीजिएगा। बस इसे अभी अच्छे से उबाल लाना है और ऊपर से डाल देंगे हम गरम मसाला और कसूरी मेथी डालिएगा ताकि सब्ज़ी में और चार चाँद लग जाए। और इसे हमें पाँच मिनट तक ढक के पकाना है। तो ये सब्ज़ी और अंदर से मसाले और सारी ग्रेवी एक दूसरे से मिक्स हो जाएगी और एक एकदम अच्छी सी स्वादिष्ट सी सब्ज़ी रेडी हो जाएगी। बस इसे ढक के दो मिनट का पकाना है ताकि धीमी आंच पे सारे मसाले और ग्रेवी एक दूसरे से अच्छे से मिक्स हो जाए।
आप ये बात नोट कीजिएगा, जब भी आप सब्ज़ी बना के तुरंत गर्मा गर्म खाओ और इससे अच्छा सिर्फ उसे 10 मिनट तक ढक के रखें और फिर बाद में खाइएगा। एक रेस्ट ओवर टाइम देने से सब्ज़ी में एक और बढ़िया सा कलर भी खिलता है और थिकनेस भी बहुत बढ़िया हो जाती है। देखिए कितनी प्यारी सी सब्ज़ी, हमारा कलर भी खिल के आ गया है और थिकनेस भी एकदम सही है। अगर आप चावल से खाते हो, रस ज़्यादा चाहिए तो पानी और ज़्यादा डाल सकते हैं। चटपटा चाहिए तो थोड़ा और नींबू भी निचोड़ दीजिएगा। तो एकदम बढ़िया से मसाला करी हमारी रेडी है, जिसे पराठा, रोटी या तो चावल दोनों के साथ खा सकते हैं। हमारे घर में तो सबको चावल के साथ ये सब्ज़ी बहुत पसंद आती है। तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Bye bye.